आज के टिप्स बहुत ही यूज़फुल होने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ आएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला टिप हमारा चाय के कप को लेकर है। जब भी हम चाय पीते हैं तो क्या होता है कि कभी-कभी जल्दबाजी में चाय पी लेते हैं और बर्तन ऐसे ही रख देते हैं, मतलब तुरंत ही हमारा धोने का मन नहीं करता है या फिर हमें कहीं जाना होता है। तो इस तरीके से अगर हम चाय के कप को छोड़ के रख देते हैं तो क्या होता है, इनमें दाग पड़ जाता है और जिसको वॉश करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि दाग पड़ जाता है फिर इतनी जल्दी ये नहीं जाता है। तो इनको हम कैसे रखें कि इनमें दाग भी ना पड़े और हम जब फुर्सत मिले तब हम इनको क्लीन कर लें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप चाय के कप को रखो या किसी भी बर्तन को रखो तो आप इसी तरीके से पानी इसमें डाल दो। इस तरीके से रखने से बिल्कुल भी दाग नहीं पड़ेगा, आप कितनी भी देर बाद इनको वॉश कीजिए। तो जब भी आपको कहीं जाना हो या फिर आपका वॉश करने का मन नहीं है तो आप इसी टिप को फॉलो करके दाग से बर्तनों को बचा सकते हो। तो आई होप आपको ये आइडिया पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरा अगला टिप सोप को लेकर है। तो क्या होता है कि जब भी हम सोप को इस तरीके से रखते हैं सोप केस में तो नहाने के बाद क्या होता है, इसमें काफ़ी सारा पानी रह जाता है और जो ये छोटे-छोटे होल बने हैं इनसे भी पानी अच्छे से नहीं निकल पाता है और सोप हमारा गलने लगता है इसमें रखने की वजह से। तो कैसे हम इसको रखें कि बिल्कुल भी गले नहीं, तो आपको क्या करना है, जब भी सोप को आप नहाने के बाद रखो तो आपको पहले इसमें एक लिड लगा देनी है। इस तरीके से किसी भी बॉटल की लिड आप लगा सकते हो। तो यहाँ पर साबुन सूखा हुआ है इसलिए अच्छे से नहीं आ रहा है, हल्का सा गीला होगा तो अपने आप ये लिड चिपक जाएगा अच्छे से। और इस तरीके से करने के बाद आपको सोप केस में इसे रख देना है। ऐसे रखने से क्या होगा कि लिड पे रखा होने की वजह से ये सोप केस से टच नहीं होगा और बिल्कुल भी जब पानी नहीं लगेगा तो बिल्कुल भी ये गलेगा भी नहीं। आप इस तरीके से अगर सोप केस बंद करने वाला है तो बंद करके भी रख सकते हो। और इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल रखा है चैनल पे, उसमें मैंने आपको कई तरीक़ों से सोप को रखना बताया है, तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो। तो इस टिप को भी फॉलो करके आप सोप को गलने से बचा सकते हो। बहुत ही बढ़िया तरीका है और बिल्कुल फ्री में हमारा सारा काम हो जाता है। तो आई होप आपको ये भी आइडिया पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरा अगला टिप बुक को लेकर है। तो क्या होता है फ्रेंड्स, जब भी हम बुक को पढ़ते हैं, मतलब इस तरीके से थोड़ी मोटी बुक होती है और कुछ पेज ऐसे होते हैं जहाँ से हम खोलते हैं तो इस तरीके से साइड से जहाँ पे ज्वाइंट होती है बुक वहाँ से पढ़ने की कोशिश करते हैं, तो क्या होता है कि दूसरे साइड का पेज जो है वो पलट के इधर के साइड आ जाता है। तो इसको हम कैसे रोकें कि ये पेज भी ना पलटे और जो जहाँ से बुक ज्वाइंट है वहाँ से हम पढ़ भी लें, या फिर आप यहाँ से इस तरीके से पढ़ें तो यहाँ से बिल्कुल अच्छे से खुल जाती है, पेज नहीं पलटेगा। लेकिन हमको यहाँ से पढ़ना है तो बार बार पेज पलटता है और हमें पढ़ने में दिक्कत होती है। तो इस तरीके से ज्वाइंट वाला पढ़ने में ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, कोई भी भारी चीज़ ले लेनी है। तो आप इस तरीके से ताले का इस्तेमाल कर सकते हो। हम सभी के घर में ताले होते हैं और इनका यूज़ हम जब कहीं बाहर जाते हैं तभी डालते हैं, तो ये बेकार ही रखे रहते हैं। तो इस तरीके से आप ताले का इस्तेमाल करके इस पर रख सकते हो और रखने के बाद आप जॉइंट वाला आराम से पढ़ सकते हो, बिल्कुल भी पेज पलट के वापस नहीं आएगा। तो इस तरीके से जो हम बुक पे रखने के लिए जो मिरर ख़रीदते हैं भारी सा, वो हमारा ख़रीदने का सारा पैसा बच जाएगा और घर में पड़ी बेकार चीज़ से हम यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप अगर ताला बेकार है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो और जब भी आप पढ़ लो तो आराम से इसको उठा के रख भी सकते हो। इसी का इस्तेमाल हम न्यूज़पेपर पे भी कर सकते हैं। जब भी हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो अगर हम उसको इस तरीके से रख देते हैं, फ़ैन चल रहा होता है तो भी न्यूज़पेपर उड़ता है, तो आप उस पर भी इसको रख सकते हो एज अ होल्डर, कहीं भी पेपर नहीं उड़ेगा। तो आई होप आपको ये भी टिप पसंद आया होगा। मेरा अगला टिप हनी को लेकर है। तो क्या होता है फ्रेंड्स, जब हम हनी को लेकर आते हैं तो हमारे मन में एक डाउट रहता है कि ये ओरिजिनल है भी कि नहीं। तो इस तरीके से काफ़ी सारे डाउट दिमाग में चलते रहते हैं। तो इसको हम कैसे चेक करें कि हमें पता चल जाए कि ये ओरिजिनल है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक टिश्यू पेपर ले लेना है और इस टिश्यू पेपर पे हमें थोड़ा सा हनी डाल देना है। आप अपने हिसाब से डाल सकते हो और आप थोड़ा भी टिश्यू पेपर यहाँ पर ले सकते हो क्योंकि थोड़ा सा ही काम है। तो इस तरीके से आप हनी को डाल दीजिए। यहाँ पर थोड़ा सा मैं हनी और डाल दूँगी तो ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है और डालने के बाद हमें क्या करना है, थोड़ी देर इसको ऐसे ही रखना है और रखने के बाद आपको पलट के देखना है कि टिश्यू पेपर के दूसरी साइड हनी आया है कि नहीं। अगर हनी नहीं आया है तो आप समझ जाइए कि ये हनी ओरिजिनल है। इस तरीके से आप शहद की ओरिजिनलिटी चेक कर सकते हो कि ये है सही या नहीं है। तो इस जब भी आपको हनी आप मार्केट से लाओ, इसी तरीके से आप उसको चेक कर सकते हो या फिर आप पानी में भी डाल के देख सकते हो, उससे भी पता चल जाता है कि उसमें अगर घुल जाता है तो आप समझ जाइए कि हनी प्योर नहीं है, अगर नहीं घुलता है तो आप समझ जाइए कि प्योर है। मेरा अगला टिप है चूड़ियों को लेकर। तो जब भी हम फैंसी चूड़ियों को पहनते हैं तो इनका यूज़ हम कभी कभार ही करते हैं और ज़्यादातर इनको हम रखे ही रहते हैं क्योंकि अगर किसी फंक्शन या पार्टी में ही पहनते हैं। तो क्या होता है, रखे रखे ये चूड़ियाँ काली पड़ जाती हैं और इनका ये शाइन जो है कम पड़ जाता है। तो इनको हम कैसे रखें कि हमारी चूड़ियाँ अच्छे से सेफ रहें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, पहले इन चूड़ियों को ऐसे ही रखना है और उसके बाद हमें ले लेना है एक पेपर। आप कोई भी पेपर ले सकते हो, न्यूज़पेपर, कॉपी का पेपर या फिर टिश्यू पेपर, कोई भी आप ले सकते हो जो आपके पास हो। और लेने के बाद हमें इन चूड़ियों को इस तरीके से पेपर पे रखना है और रखने के बाद इसको रोल करना है। इस तरीके से धीरे धीरे करोगे आराम से हो जाएगा। और रोल करते करते हमें इस पेपर को चूड़ियों के अंदर इस तरीके से डालते जाना है। इस तरीके से जब आप चूड़ियों को पेपर के अंदर रखोगे तो बिल्कुल भी इनका शाइन नहीं जाएगा और रखने में भी आसानी होती है, इधर उधर चूड़ियाँ गिरती नहीं हैं तो आराम से कवर रहती हैं। तो इस तरीके से आप चूड़ियों को रख सकते हो। जब भी हम चूड़ियाँ मार्केट से ख़रीदने जाते हैं वहाँ पर भी इस तरीके से बॉक्सेस में चूड़ियाँ पेपर में ही रैप होती हैं, तो आप इस तरीके से किसी भी बॉक्स में इनको ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो या फिर मोबाइल के बॉक्स में भी कर सकते हो। मैंने इसके लिए भी ऑलरेडी वीडियो डाल रखा है चैनल पे, आप जाके देख सकते हो। तो इस तरीके से हम जब चूड़ियों को रखेंगे बिल्कुल भी इनका शाइन नहीं जाएगा और रखने में भी बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। और जब भी आपको यूज़ करना हो आप आराम से इनको इस पेपर को हटा के यूज़ भी कर सकते हो और पेपर भी हमारा वेस्ट नहीं होगा। इसी बॉक्स में आप डाल दीजिए, यूज़ करने के बाद वापस से इसी पेपर में आप रैप करके रख सकते हो। तो इसी तरीके से जितनी भी चूड़ियां हैं आप आराम से इनको पेपर में रैप करके रख सकते हो। बहुत ही बढ़िया तरीका है। जब भी आपको चूड़ियों को ऑर्गेनाइज़ करना हो, जो हमारी थोड़ी फैंसी चूड़ियाँ होती हैं उनको आप इसी तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो। तो आई होप आपको ये चूड़ियों को रखने का आइडिया पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। इसी तरीके के और वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।